हेलो फ्रेंड्स, मैं संजय कुमार आपके सामने Electrostatics की नेक्स्ट वीडियो लेकर आया हूं। आज के हमारे टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे electrostatic potential and potential difference and electric potential due to a point charge. Students, जैसे ग्रेविटेशनल फील्ड में ग्रेविटेशनल Potential होता है, वैसे ही Electric field में किसी भी पॉइंट पर Electric Potential होता है। Electric Potential एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो हमें ये रिप्रेजेंट करती है कि किसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक किसी Charge को ले जाने में हमें कितना वर्क करना पड़ेगा। एक्चुअली किसी भी पॉइंट पर अगर हमें Electric Potential डिफाइन करना हो तो वो क्या होता है, देखिए, electric potential at any point. Suppose किसी Electric field में मैंने कोई आर्बिट्रेरी कोई पॉइंट ले लिया, ये, ये कोई पॉइंट है और मैं यहां Electric Potential निकालना चाहता हूं इस पॉइंट पर, ये Electric field में है। Electric field किसी भी Charge डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से हो सकता है। मान लिया कि आर्बिट्रेरी Charge डिस्ट्रीब्यूशन है, यहाँ पे Q1, यहाँ Q2, यहाँ Q3, यहाँ Q4, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चार्जेस पड़े हैं और मैं इस पॉइंट पे Electric Potential निकालना चाहता हूं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि मैं इस पॉइंट पे Potential अगर निकालना चाहता हूं तो मुझे ये चाहिए कि मैं इस पॉइंट पर किसी यूनिट पॉजिटिव Charge को लाऊं। कहां से? इन्फिनिटी से। मतलब मैं इन्फिनिटी से एक यूनिट पॉजिटिव Charge को यहां पर लेकर आया, इन्फिनिटी से। इन्फिनिटी क्यों? क्योंकि वहां पर अगर कोई यूनिट पॉजिटिव Charge पड़ा था तो उस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा था, क्योंकि इन्फिनाइट डिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है, वहां पर कोई फोर्स नहीं लग रहा था। वहां से यूनिट पॉजिटिव Charge को मैं लेकर आया कहां पर? इस पॉइंट पर जहां मुझे Electric Potential निकालना है। तो मुझे टोटल कितना वर्क करना पड़ा, कितना मुझे कम से कम वर्क करना पड़ा, वो जो वर्क डन होगा इन्फिनिटी से यूनिट पॉजिटिव Charge को यहां तक लाने में कितना वर्क करना पड़ेगा, that work is equal to electric potential at this point. मतलब सपोज कीजिए कि मुझे इस पॉइंट पे Potential निकालना है और मुझे इन्फिनिटी से वन कूलम Charge को लाने में टेन जूल वर्क करना पड़ा, टेन जूल, मुझे दस जूल काम करना पड़ा इन्फिनिटी से यहां तक लाने में, तो यहां का Potential हो गया टेन वोल्ट। सपोज कीजिए इन्फिनिटी से यहां तक लाने में मुझे, अ, यूनिट पॉजिटिव Charge को यहां तक लेके आया तो मुझे वर्क करना पड़ा फाइव जूल, फाइव जूल वर्क करना पड़ा, तो जितना वर्क आपको करना पड़ेगा उसके कोरेस्पॉन्डिंग आपके पास बन जाएगा Potential. तो यहां का Potential हो जाएगा फाइव वोल्ट। ऐसा यूनिट जो Potential डिफरेंस की होती है वो होती है वोल्ट, तो वोल्ट में डिफाइन करेंगे। तो देखिए डेफिनेशन क्या बन जाएगी, electric potential at any point is minimum work done. This is very important, minimum work done.
Minimum work done to bring unit positive charge, ये भी बहुत जरूरी है कि हम किस Charge को लेकर आए हैं, यूनिट पॉजिटिव Charge को लेकर आए हैं। To bring unit positive charge from infinity, हमें कहां से लाना है, फ्रॉम इन्फिनिटी, और कहां लाना है, जिस पॉइंट पर Electric Potential फाइंड करना हो। So it is the minimum work done to bring unit positive charge from infinity to the given point is known as electrostatic potential at that point. तो मैंने आपको एग्जांपल देके बताया, आपको इस पॉइंट पे Potential चाहिए तो आप इन्फिनिटी से लेकर किसी Charge को लेकर आओ और देखो कितना वर्क करना पड़ा। इन्फिनिटी से यहाँ तक लाने में मान लीजिए हमें, अ, डब्ल्यू वर्क करना पड़ा और कितना Charge लेकर आए हैं 1 कूलम, तो ये बन जाएगा W divided by 1 coulomb. तो ये जो क्वांटिटी आपके पास आ जाएगी वर्क अपॉन Charge, इसको हम कहेंगे electrostatic potential at this point. तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा Potential का? Potential का फॉर्मूला हो गया work done divided by charge. Suppose कीजिए आप क्यू नोट Charge को लाए हो, आप 1 कूलम Charge को नहीं लाए, आप लाए हो क्यू नोट Charge को। कहां से लाए हो? इन्फिनिटी से। तो इन्फिनिटी से लाने में आपको कितना वर्क करना पड़ा, मान लीजिए W infinity A. W infinity A का मतलब हो गया इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में वर्क डन, और कितना Charge लेकर आए क्यू नोट, तो ये तो क्यू नोट को लाने में किया गया वर्क डन है, हमें चाहिए एक कूलम को लाने में किया गया वर्क डन, तो हम क्या करेंगे क्यू नोट से डिवाइड कर लेंगे। आपको समझ आ रहा होगा, क्यू नोट Charge को लाने में किया गया वर्क डन डब्ल्यू, डब्ल्यू, तो 1 कूलम Charge को लाने में किया गया वर्क डन कितना होगा, डब्ल्यू को डिवाइड कर दीजिए क्यू नोट से, तो ये आ जाएगा 1 कूलम Charge को लाने में किया गया वर्क डन, और वो इस पॉइंट का Potential कहलाएगा। सो Potential का फॉर्मूला बन जाएगा वर्क इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में डिवाइडेड बाई जो Charge आप लाए हो, क्यू नोट Charge लाए हो, उससे डिवाइड कर दीजिए, तो ऐसे आपके पास फॉर्मूला बन जाएगा। अब इसकी एसआई यूनिट क्या होगी, एसआई यूनिट देखिए, क्योंकि ये वर्क डिवाइडेड बाई Charge है, वर्क डिवाइडेड बाई Charge, तो वर्क की आपको पता ही है एसआई यूनिट ये होती है जूल और Charge की होती है कूलम, तो ये आपके पास बन जाएगी जूल पर कूलम, तो ये इसकी एसआई यूनिट बन जाएगी। जूल पर कूलम को हम वोल्ट से भी एक्सप्रेस करते हैं, वोल्ट, तो एसआई यूनिट इसकी बन जाएगी जूल पर कूलम, या आप इसे वोल्ट भी कह सकते हो, वोल्ट को कैपिटल वी से हम डिनोट करने वाले हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब आपको चाहिए अगर 1 वोल्ट की डेफिनेशन। सपोज कीजिए कि इस पॉइंट पे Potential 1 वोल्ट है, तो 1 वोल्ट को कैसे डिफाइन करें? तो वोल्ट के फॉर्मूले से हम देख सकते हैं कि ये वर्क अपॉन Charge है। सपोज कीजिए कि हम किसी पॉइंट पर 1 कूलम Charge को लेके आए, मतलब मैंने क्यू नोट को 1 कूलम रख दिया, और मुझे वर्क भी जो करना पड़ा इन्फिनिटी से लेकर लाने में जो वर्क करना पड़ा वो भी 1 जूल है, मतलब 1 जूल ही न्यूमरेटर में है और 1 कूलम ही डिनोमिनेटर में है, 1 1 है दोनों, तो फिर जो Potential डिफरेंस आएगा वो भी 1 वोल्ट ही आएगा। सो 1 जूल अगर वर्क करना पड़ता है 1 कूलम Charge को लाने पर, तो कि उस पॉइंट का जो Potential कहलाता है वो 1 वोल्ट होता है। तो यहां से आप डेफिनेशन बना सकते हो।
Potential at a point is 1 volt if the minimum work done to bring 1 coulomb charge from infinity to that point is 1 joule. मतलब किसी पॉइंट पर Potential 1 वोल्ट होता है अगर हमें इन्फिनिटी से लेकर 1 कूलम Charge को लाने में जो मिनिमम वर्क करना पड़ता है वो 1 जूल अगर हो तो। तो ये यहाँ पे अपने पास डेफिनेशन हो गई 1 वोल्ट की। अभी हम देखते हैं किसी point Charge की वजह से कितना Potential होता है, electrostatic potential due to a point charge. देखिए ये जो फॉर्मूला है वर्क डिवाइडेड बाई Charge, ये किसी भी फील्ड के लिए अप्लाई होगा, चाहे Charge जैसा मर्जी हो। अब हम डिफरेंट केसेस देखेंगे। जैसे सबसे पहला केस हम लेते हैं कि कहीं पे आपके पास एक point Charge पड़ा है। जैसे ये देखिए, मान लीजिए यहां पे कोई point Charge पड़ा है क्यू, और आप इसकी वजह से यहां पे Potential निकालना चाहते हैं ए पॉइंट पे। ये Charge पड़ा है, ये Charge सोर्स Charge है, मतलब जो आपने रख रखा है, और ये, अ, फिक्स्ड Charge है, रिजिडली फिक्स्ड, मतलब आपने इसको स्टेशनरी किया हुआ है, स्टेशनरी Charge, आप इसे मूव नहीं कर रहे। और आप यहां पे Potential निकालना चाहते हैं ए पॉइंट पे, और उसका डिस्टेंस कितना है, मान लीजिए आर, आर डिस्टेंस के ऊपर Potential आप निकालना चाहते हो क्यू Charge की वजह से। अब देखिए क्यू Charge अगर रखा है तो ये अपने चारों ओर Electric field तो जनरेट करेगा ही। आपको जान, आप जानते हैं कि कितना Electric field इस क्यू Charge की वजह से होगा, Q divided by four pi epsilon naught R square, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। लेकिन हम Electric Potential निकालना चाहते हैं, इसका मतलब हम ये निकालना चाहते हैं कि अगर वन कूलम Charge को इन्फिनिटी से लेकर आए, वन कूलम Charge को इन्फिनिटी से लाएं तो हमें कितना वर्क करना पड़ेगा फ्रॉम इन्फिनिटी, हम वो निकालना चाहते हैं। चलो ये डेरिवेशन करने के लिए हम मान लेते हैं कि हम वन कूलम को नहीं, पहले मान लेते हैं क्यू नोट Charge को लेके आए हैं। सपोज कीजिए आप क्यू नोट Charge को लेकर आए हो, ये है आपके पास Q naught charge, Q naught, ये टेस्ट Charge है जो आप मूव करवा रहे हो, टेस्ट Charge, आप क्यू नोट Charge को लेकर आ रहे हो इन्फिनिटी से। अब इन्फिनिटी से डायरेक्ट लाने के बजाय हम क्या करते हैं, पहले मान लेते हैं इस क्यू नोट Charge को हमने छोटी सी डिस्प्लेसमेंट दी डी आर, हम स्मॉल डिस्प्लेसमेंट डी आर दे रहे हैं और उसके लिए देख रहे हैं कि हमें कितना वर्क करना पड़ा। मान लेते हैं ए पॉइंट का डिस्टेंस है आर, मैं एक और पॉइंट मान लेता हूं, मान लीजिए यहां पर मेरे पास है कोई और point, suppose this point is B, B, और मैं इसको पहले ए से बी तक ले गया क्यू नोट Charge को, ए से बी तक, और ये डिस्प्लेसमेंट है मेरे पास डी आर। एक्चुअली ये डिस्प्लेसमेंट मैं डी आर पॉजिटिव नहीं माइनस डी आर इसे लिखूंगा, क्योंकि आर मैंने इस तरफ को रिप्रेजेंट किया है, मतलब इस तरफ आर बढ़ रहा है इस तरफ, और अगर मैं पीछे की तरफ लेके आ रहा हूं तो आर मेरे पास कम हुआ है, तो मैं इस डिस्प्लेसमेंट को माइनस डी आर रिप्रेजेंट कर सकता हूं, मतलब माइनस डी आर, क्योंकि आर तो उस तरफ बढ़ रहा है। अगर मैंने डी आर दिखाया तो डी आर तो इस तरफ पॉजिटिव होगा, डी आर का मतलब change in R, change in R तो इस तरफ बढ़ रहा होगा, तो इस तरफ अगर मैं दिखाऊं तो ये थोड़ा डिक्रीज है, तो आप इसे माइनस डी आर भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो मान लिया कि ये डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड, चलो मैं एक बार लिख रहा हूँ, और ये मैग्नीट्यूड मेरे पास है डी आर मान लीजिए। ओके, अब देखिए कितना वर्क, पहले देखो यहाँ पे अगर मैं क्यू नोट Charge को मैं ए से बी तक लेके गया तो मुझे कितना वर्क करना पड़ा, मान लेते हैं small D W, small work done. तो ये डी डब्ल्यू है work done to move charge from A to B, A से बी तक मूव कराने में हमें कितना वर्क करना पड़ा। तो आप देखो वर्क तो तब करना पड़ेगा अगर आप फोर्स लगाओगे। ये खुद Charge क्यू नोट क्यू है, ये तो इस क्यू नोट Charge को इधर भेज रहा है, ये तो इसे इस तरफ भेजेगा, लेकिन आप इसे लेकर आ रहे हो इस तरफ अपोजिट डायरेक्शन में। तो Electric field ने मतलब क्यू Charge ने तो नेगेटिव वर्क किया है क्योंकि ये उसे उधर ले जाना चाहता है और आप इसे इधर लाना चाहते हो, लेकिन आपने तो वर्क डन पॉजिटिव किया है क्योंकि ये क्यू नोट Charge यहां पड़ा रहना ही नहीं चाहता, ये इस क्यू की हम मान लेते हैं दोनों ही पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो ये अपने आप तो इधर जाना चाहता है, लेकिन आपका क्या काम है, आप इसे इधर लेकर आओ क्योंकि आपको इन्फिनिटी से लेकर आना है। तो आपने जो अप्लाई किया, मान लिया कि इलेक्ट्रिक फोर्स जो लगा वो है एफ ई, वो इस तरफ, और जो आपने फोर्स लगाया वो है एफ, वो आपने लगाया इस तरफ। तो आपने कितना वर्क किया वो डिपेंड करेगा आपके द्वारा लगाया गया फोर्स एफ और जो उसकी डिस्प्लेसमेंट है, आपने डिस्प्लेसमेंट की है वो आपने की है minus D R, so F dot minus D R. मैंने आपको कहा डी आर तो उस तरफ बढ़ रहा है, उस तरफ डी आर पॉजिटिव है, अगर आप इस तरफ लेकर आओगे तो आर की वैल्यू कम हो रही है, तो मैंने डी आर के साइन को नेगेटिव लिख दिया। तो आपने किस, किस तरफ डिस्प्लेसमेंट की, इस तरफ, तो उसको मैंने लिख दिया माइनस डी आर। तो आपके पास हो गया F minus F dot D R. इनके मैग्नीट्यूड्स लिखें तो अब क्योंकि एफ और D R sign minus F D R दोनों के सेम डायरेक्शन है, आपने एफ इधर लगाया, माइनस डी आर भी इधर की तरफ है, तो ये थीटा जीरो आ जाएगा। तो थीटा जीरो आने की वजह से cos zero, cos zero one हो गया, तो ये आपके पास हो गया वर्क डन। ये हो गया work done to move Q naught charge from A to B, A से बी तक लाने में छोटा सा वर्क डन। ये तो स्मॉल वर्क डन है। एफ की वैल्यू पुट कर दीजिए, एफ आप जानते हो कूलम्स फोर्स, दो चार्जेस के बीच में कितना फोर्स लगता है, Q Q naught over four pi epsilon naught R square into D R. ये स्मॉल वर्क है। आपको टोटल वर्क निकालना है कि इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में कितना वर्क है। तो मैं पहले ये निकालता हूं, इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में वर्क डन। तो डी डब्ल्यू को इंटीग्रेट कर दीजिए फ्रॉम इन्फिनिटी टू ए, इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए minus Q Q naught over four pi epsilon naught R square D R, कहाँ से लेकर कहाँ तक, इन्फिनिटी से लेकर ए तक, और ए पॉइंट पर आर की वैल्यू है ए।
अब इसको इंटीग्रेट करने से पहले कांस्टेंट टर्म्स को बाहर निकाल लेते हैं। कांस्टेंट अपने पास हो गई, कांस्टेंट टर्म्स हैं minus Q Q naught over four pi epsilon naught. Integration में रह गया आपके पास इन्फिनिटी से लेकर आर तक one over R square into D R. अब वन बाई आर स्क्वायर की जो इंटीग्रेशन आपके पास आएगी वो होती है माइनस वन बाई are. देखिए कैसे, आपको इंटीग्रेशन आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, इसकी इंटीग्रेशन करेंगे तो ये R raise to power minus two है, माइनस टू की इंटीग्रेशन करेंगे तो माइनस टू प्लस वन हो जाएगा। ये देखिए ये इंटीग्रेशन में है अपने पास R raise to power minus two D R. तो अगर आप इसकी इंटीग्रेशन करेंगे तो ये बन जाएगा, ये बन जाएगा R raise to power minus two plus one divided by minus two plus one. ये इंटीग्रेशन हमने कर ली इन्फिनिटी से लेकर आर तक। तो इसको अगर सिंप्लीफाई अगर हम करते हैं, मैं इसे साफ कर देता हूँ, आप ये सब डेरिवेशन पोज करके आप इसे नोट कर लें, इसके नोट्स प्रिपेयर कर लें, आपको ये अच्छे, और इसको दो बार भी अगर आप देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में वर्क डन कितना है, minus Q Q naught over four pi epsilon naught. एक बार इसको लिखें तो it is R raise to power minus one over minus one infinity to R. अब ये माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, it became Q Q naught over four pi epsilon naught one by R from infinity to R. अब पहले अपर लिमिट पुट करेंगे, फिर लोअर लिमिट। अपर लिमिट हमने पुट की आर की जगह आर, फिर लोअर लिमिट पुट की तो आर की जगह इन्फिनिटी। वन बाई इन्फिनिटी आप सब जानते ही हो, वन बाई इन्फिनिटी होता है आपके पास जीरो, तो ये बन जाएगा वन बाई are, क्योंकि वन बाई इन्फिनिटी को जीरो लिख सकते हैं। तो ये अपने पास वर्क डन हो गया कि इन्फिनिटी से लेकर क्यू नोट चार्ज को ए पॉइंट तक लाने में हमने कितना वर्क किया। अब हम ए पॉइंट पे Potential निकालते हैं। चलो ए पॉइंट के Potential का फॉर्मूला हमने अभी अभी देखा था, वो क्या है, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में किया गया वर्क डन डिवाइडेड बाई जो चार्ज हम लेकर आए हैं, हम क्यू नोट चार्ज लेकर आए हैं तो इससे हम डिवाइड कर देंगे। ओके, तो देखिए क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में वर्क डन ये रहा Q Q naught, A point का potential Q Q naught over four pi epsilon naught R, ये तो वर्क डन हो गया, और इसको क्यू नोट से डिवाइड कर दो तो क्यू नोट से क्यू नोट कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल होने के बाद आपके पास ए पॉइंट पे Potential कितना आ जाएगा, Q divided by four pi epsilon naught R. तो ये हो गया किसी पॉइंट चार्ज की वजह से इक्विपोटेंशियल की वजह से Electric Potential निकालना। पॉइंट चार्ज कौन सा, सोर्स चार्ज, इसकी वजह से Potential निकालना चाहते थे आप इस पॉइंट पर, ए पॉइंट पर। तो कितना आया, जिसकी वजह से निकालना है वो चार्ज न्यूमरेटर में रखो क्यू, और जहां निकालना है उसके डिस्टेंस से डिवाइड कर दो, one by four pi epsilon naught आपको लगाना ही है, तो Q divided by R into one by four pi epsilon naught. तो ये Potential आ जाएगा ए पॉइंट का। बिल्कुल सिंपल है। जैसे सपोज कीजिए मुझे इस Charge की वजह से निकालना है, ये फाइव कूलम Charge है और कहाँ Potential निकालना है, यहाँ निकालना है, और इसका डिस्टेंस है मान लीजिए टू मीटर, मतलब मुझे इसकी वजह से निकालना है, यहाँ निकालना है ए पॉइंट पे। तो ए पॉइंट पे Potential क्या हो जाएगा, बड़ा ही आसान सा है। ए पॉइंट पे Potential ये कितना हो जाएगा, one by four pi epsilon naught तो आपको लगाना ही लगाना है, इंटू जिसकी वजह से निकालना है वो Charge ऊपर रखो फाइव कूलम, और जहाँ निकालना है उसके डिस्टेंस से डिवाइड कर दो। कहाँ निकालना है, ए पॉइंट पे, उसका डिस्टेंस है टू मीटर, मतलब टू मीटर से डिवाइड कर दो। अब इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए तो one by four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten raise to power nine, और ये फाइव बाई टू वोल्ट, ये आपके पास आंसर आ जाएगा फाइव बाई टू। इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे, फोर्टी फाइव बाई टू तो twenty two point five into ten raise to power nine volt. ये ऐसे बिल्कुल सिंपल से तरीके से आपके पास किसी भी पॉइंट पे आप Potential निकाल सकते हो। तो डियर स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, आप कमेंट बॉक्स में मुझे उसका आंसर बताना। बिल्कुल सिंपल सा इसी फॉर्मूला बेस्ड मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं। आपको ये निकालना है कि अगर एक्स एक्सिस पर मैंने इस पॉइंट पे कोई Charge रख रखा है, ये ओरिजिन है, मैंने यहाँ पर एक Charge रखा है two into ten raise to power minus two coulomb, ये पॉइंट पे वन कोमा जीरो, और ये डिस्टेंस है मीटर में। मैंने वन कोमा जीरो पे एक Charge रखा है two into ten raise to power minus two coulomb, और आपको इस पॉइंट पे Potential निकालना है, इस पे फोर कोमा जीरो पर। फोर कोमा जीरो पे एक पॉइंट है ए, यहाँ पर आपको Potential बताना है। ये आप कमेंट बॉक्स में ए पॉइंट पे Potential कितना होगा ये आप मुझे बताइए। जो डिस्टेंस मैंने दिया है ये मीटर्स में दिया है, और ए और जो मैंने एक सोर्स Charge दिया है वो है two into ten raise to power minus two coulomb आपको Charge दिया। तो कमेंट बॉक्स में इसे सोल्व करके इसका Potential क्या आएगा ये मुझे बताइए। बिल्कुल सिंपल सा न्यूमेरिकल आपके लिए है। तो हमने अब तक क्या पढ़ा, Electric Potential क्या होता है। किसी भी पॉइंट पे Electric Potential निकालना हो तो आप क्या कीजिए, इन्फिनिटी से लेकर उस पॉइंट तक यूनिट पॉजिटिव Charge लेके आइए। तो जो वर्क आपको करना पड़ेगा वो वर्क Electrostatic Potential होगा इस पॉइंट का। फिर हमने निकाला कि किसी point Charge की वजह से Electric Potential कितना होता है, तो वो बिल्कुल आसान है। जिस point Charge की वजह से निकालना हो, मान लेते हैं यहाँ पे निकालना है Potential, तो आप क्या कीजिए कि उस point Charge को फोर पाई एप्सिलॉन नॉट से डिवाइड कर दीजिए और उस पॉइंट के डिस्टेंस से डिवाइड कर दीजिए, ये उस पॉइंट पर Potential आपके पास आ जाएगा। ये दो टॉपिक अब तक हम कवर कर चुके हैं। अभी देखो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक हम करते हैं electrostatic potential due to group of charges. मान लीजिए आपके पास एक Charge नहीं है, आपके पास कई चार्जेस हैं और आप सबकी वजह से Potential निकालना चाहते हैं। Potential due to group of charges, Due to group of charges. जैसे मान लीजिए आपके पास एक Charge यहाँ पर है, एक Charge यहाँ, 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 अलग-अलग पॉइंट पे आपके पास चार्जेस हैं और आप क्या कर, कर, करना चाहते हो, मान लीजिए यहाँ पे Charge है Q1, यहाँ पे Charge Q2, यहाँ Charge Q3, यहाँ मान लेते हैं Qn, ऐसे और भी चार्जेज हैं Q3, Q4, Q5, Q6। इन सब की वजह से आप यहाँ Potential निकालना चाहते हो, मान लेते हैं ए पॉइंट पे आप Potential निकालना चाहते हैं ए पॉइंट पे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल आसान सा तरीका है। आप क्या कीजिए, आपको ए पॉइंट पे Potential निकालना है तो वो कैसे आएगा, डेफिनेशन क्या बन जाएगी, इन्फिनिटी से लेकर यूनिट पॉजिटिव Charge को ए पॉइंट तक लाने में जो वर्क करना पड़ा, मिनिमम वर्क करना पड़ा, वो ए पॉइंट पे इलेक्ट्रोस्टैटिक Potential होगा। अब देखिए वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, उसको हम एल्जेब्रिकली ऐड कर सकते हैं। सपोज कीजिए हमने सबसे पहले Q1 की वजह से इलेक्ट वर्क डन निकाला, मतलब इन्फिनिटी से लेकर Q1 की वजह से हमें कितना वर्क करना पड़ा वो हमने निकाल लिया, और वो वर्क है W1। W1 हो गया कि Q1 अकेले Q1 के अगेंस्ट हमें कितना वर्क करना पड़ा किसी पॉइंट, यूनिट पॉजिटिव Charge को इन्फिनिटी से लेकर ए तक लाने में। अब सपोज कीजिए कि Q2 की वजह से हम, अ, हमें कितना वर्क करना पड़ा, मतलब इन्फिनिटी से लेकर एक Charge को हम यहाँ पर लेके आए और उस टाइम केवल Q2 था, Q2 के अगेंस्ट हमें कितना वर्क करना पड़ा वो मान लीजिए W2, Q3 के अगेंस्ट कितना वर्क करना पड़ा W3, Q4 के अगेंस्ट कितना वर्क करना पड़ा W4, ऐसे सब के अगेंस्ट हमें कितना वर्क करना पड़ा हम सब की वजह से निकाल लेंगे और उसे ऐड कर लेंगे, तो ये आ जाएगा आपके पास टोटल वर्क आपको कितना करना पड़ा। जब टोटल वर्क आपको कितना करना पड़ा ये आपके पास आ जाए तो आप इसे जो Charge आप लेकर आए थे उससे डिवाइड कर देना। सपोज कीजिए आप क्यू नोट Charge लेकर आए थे तो क्यू नोट से डिवाइड कर देना, वो आपके पास गिवन पॉइंट पर Potential हो जाएगा। मतलब सपोज कीजिए कि मुझे इन दो चार्जेस की वजह से Potential निकालना है, केवल दो की वजह से, तो मैं क्या करूंगा, पहले मान लूंगा कि ये दूसरा नहीं है, अकेला पहला पहला है Q1, तो Q1 के अगेंस्ट मुझे कितना वर्क करना पड़ा वो निकाल लिया मैंने, वो अब मेरे पास आ गया वर्क डन, क्यू नोट को लाने पर Q1 के पास लाने में कितना वर्क करना पड़ा वो मैंने निकाल लिया W1। अब सपोज कीजिए Q1 नहीं है, Q2 Q2 है, तो Q2 के अगेंस्ट मुझे कितना वर्क करना पड़ा वो मैंने निकाल लिया, वो आ गया W2। अब क्योंकि मैं लेके तो दोनों के ही पास आया हूं, तो मैंने क्या किया, वो दोनों वर्क डन ऐड कर लिए और ऐड करने के बाद जो Charge मैं लेके आया था उससे डिवाइड कर लिया, तो वो मेरे पास ए पॉइंट का Potential हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, सबकी वजह से वर्क डन निकाल लीजिए और उसको क्यू नोट से डिवाइड कर लीजिए। तो देखते हैं कितना करना पड़ेगा। पहले पे Q1 के अगेंस्ट लाने में कितना वर्क करना पड़ा, Q1 into Q naught over four pi epsilon naught, मान लेते हैं ये डिस्टेंस है आर वन, तो ये अपने पास हो जाएगा आर वन। अब क्यू टू की वजह से Q, Q two Q naught over four pi epsilon naught R two, मान लेते हैं ये डिस्टेंस है आर टू, ये डिस्टेंस है आर थ्री, तो सब की वजह से ऐसे वर्क डन निकाल लीजिए, Q three Q naught over four pi epsilon naught R three, and Q N की वजह से Q N Q naught over four pi epsilon naught into R N. देखिए वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, तो वर्क सबकी वजह से अलग-अलग वर्क डन निकाल लीजिए और उनको डायरेक्टली ऐड कर लीजिए। स्केलर क्वांटिटी में कोई डायरेक्शन का चक्कर नहीं होता, आप एल्जेब्रिकली उन्हें ऐड कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, जो Charge आप लेके आए हो उससे डिवाइड करना है, क्योंकि हमें तो यूनिट पॉजिटिव Charge पे निकालना होता है। तो जब आप जो Charge लेके आए हो उसे डिवाइड करोगे तो ये क्यू नोट सब टर्म्स में से ही कैंसिल हो जाएगा। क्यू नोट अगर कैंसिल कर दें, सब कॉमन निकाल लेंगे, क्यू, क्यू नोट हर किसी के न्यूमरेटर में है, तो अगर ये क्यू नोट हम कॉमन निकाल लें सभी में से, तो आपके पास क्यू नोट आ जाएगा यहाँ, क्यू नोट से क्यू नोट कैंसिल, और आपके पास ये एक्सप्रेशन बन जाएगी। तो ये सब की वजह से टोटल Potential. अब ये क्या चीज़ है, ये ए पॉइंट पे पहले की वजह से Potential है, इसे कह लीजिए we one. ये ए पॉइंट पे क्यू टू की वजह से Potential है, इसे we to. इस ये ए पॉइंट पे क्यू थ्री की वजह से Potential है, ये we three and so on, ये वी एन। मतलब इसे एक पॉइंट पे कई चार्जेस की वजह से Potential निकालना हो तो आपके पास सिंपल सा तरीका है, उस दिए गए पॉइंट पे सभी चार्जेस की वजह से अलग-अलग Potential निकाल लीजिए और उनको ऐड कर लीजिए, तो ये आपके पास टोटल Potential आ जाएगा, किसी भी पॉइंट पे आपको निकालना होगा तो। तो ये आपके पास एक हो जाता है मेथड। अब हम इसका यूज करने वाले हैं potential due to electric dipole निकालने के लिए। डियर स्टूडेंट्स, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, electric potential due to an electric dipole. Electric dipole, देखो डाइपोल भी एक group of, uh, two similar, uh, two opposite charges है, opposite charges of equal magnitudes. आपने डाइपोल पहले पढ़ा होगा, it is the pair of equal and opposite charges separated by some distance. हमारे पास मान लेते हैं कि कोई डाइपोल है और डाइपोल की वजह से हम Electric Potential निकालना चाहते हैं। मान लिया वो डाइपोल अपने पास ये है, ये पहला Charge माइनस क्यू और ये दूसरा Charge प्लस क्यू। ये मेरे पास एक pair of equal and opposite charges है और मान लीजिए इन दोनों में जो गैप है वो है टू एल। हमने Electric field निकालते टाइम भी इनके बीच में गैप टू एल एज्यूम किया था, Potential निकालना है तो भी मैंने टू एल एज्यूम कर लिया। अब उसमें भी हमने दो केसेस किए थे, पहले हमने Electric field फाइंड किया था एक्सियल लाइन पे, आपको याद होगा the line joining both charges is called axial line. फिर हमने Electric field निकाला था इक्विटोरियल लाइन पे, वो मैंने क्या कहा था, the line passing through the centre of the dipole and perpendicular to the axis is equatorial line. This is equatorial line.
इक्वेटोरियल लाइन, ये एक्सियल लाइन। Electric field हम एक्सियल लाइन और इक्वेटोरियल लाइन पे निकाल चुके हैं, लेकिन डियर स्टूडेंट्स हम Potential जो निकालेंगे वो हम ना ही तो एक्सियल लाइन पे निकालने वाले, ना ही इक्वेटोरियल लाइन पे निकालने वाले। हम Potential किसी भी आर्बिट्रेरी पॉइंट पे निकालेंगे। मान लीजिए मैं इस ए पॉइंट पे Potential निकालना चाहता हूं, जो ना ही तो लाई कर रहा है आपकी एक्सियल लाइन पे और ना ही लाई कर रहा है ये इक्वेटोरियल लाइन पे। मैं इन दोनों पे ही नहीं निकालना चाहता, मैं किसी भी एट एनी पॉइंट निकालना चाहता हूं जो कहीं पे भी लाई कर रहा है इसके नजदीक। तो हम अब पढ़ेंगे potential due to electric dipole at any point, at any point. तो इस टॉपिक पे प्रोसीड करते हैं। मान लेते हैं कि इस पी पॉइंट पे आपको Potential निकालना है इस पूरे डाइपोल की वजह से। तो डाइपोल में कितने Charge होते हैं? टू, एक प्लस क्यू और एक माइनस क्यू। हमें हमें निकालना है किस पॉइंट पे? ए पॉइंट पर। ठीक है जी, मान लिया कि उसका डाइपोल के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो है आर। ए पॉइंट का डाइपोल के सेंटर से डिस्टेंस है आर, और इसका पॉजिटिव क्यू से जो डिस्टेंस है वो है आर वन, और नेगेटिव क्यू से जो डिस्टेंस है वो है R two. R one distance है प्लस क्यू से, are to distance है माइनस क्यू से, और आर डिस्टेंस है सेंटर से। हम इन पॉइंट्स को भी कुछ इंडिकेट कर देते हैं। सपोज कीजिए ये अपने पास पॉइंट है बी, ये पॉइंट है सी और ये पॉइंट है डी। ओके, अब देखिए, और मान लिया ये एंगल अपने पास है theta, this angle is theta. Okay, अब ए पॉइंट पे मैं Potential निकालना चाहता हूं दो चार्जेस की वजह से, माइनस क्यू और प्लस क्यू, दोनों चार्जेस की वजह से अलग-अलग Potential निकाल लूंगा और उन्हें ऐड कर लूंगा, वो मेरे पास आ जाएगा potential, total potential at point A. So potential at point A, at A is equal to potential at A, at A due to minus Q charge plus potential due to, due to plus Q charge. हम दोनों की वजह से निकाल लेंगे, मतलब V one plus V two, वो अपने पास ए पॉइंट पे टोटल Potential आ जाएगा। क्योंकि अभी अभी हम पढ़ के आए थे, अगर कई चार्जेस की वजह से Potential निकालना हो तो आप क्या कीजिए, सबकी वजह से अलग-अलग Potential निकाल लीजिए और उसे ऐड कर लीजिए, वो आपके पास टोटल Potential आ जाएगा। वही तरीका हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, most most important important derivation है ये Electrostatics में। ओके, इस पे आगे प्रोसीड करते हैं। ए पॉइंट पे Potential आपके पास है माइनस क्यू की वजह से Potential प्लस प्लस क्यू की वजह से Potential. अब देखते हैं माइनस क्यू की वजह से Potential कितना है। Potential निकालने का तरीका मैंने अभी भी पिछले आई, आई, आर्टिकल में आपको बताया है। आप क्या कीजिए, one by four pi epsilon naught तो लगाइए ही लगाइए, गिवन Charge क्योंकि माइनस की वजह से निकाल रहे हैं तो माइनस क्यू अपॉन उसका डिस्टेंस, और माइनस क्यू का डिस्टेंस कितना है पॉइंट से, are to. ये हो गया माइनस क्यू की वजह से Potential. अब प्लस क्यू की वजह से कितना है, one by four pi epsilon naught तो लगाना ही है, गिवन Charge मतलब क्यू डिवाइडेड बाई उसका डिस्टेंस, क्यू का डिस्टेंस आपके पास कितना है आर वन। अब कॉमन जो टर्म्स कॉमन है उसे बाहर निकाल लीजिए, Q by four pi epsilon naught common आ गया मेरे पास, क्योंकि ये आर वन वाली टर्म प्लस की है तो इसे पहले लिख लेता हूँ और इसे माइनस ये होने की वजह से बाद में लिख लेता हूँ। तो ये मेरे पास आ गया ए पॉइंट पे Potential. बट स्टूडेंट्स जनरली हमें आर वन और are to given नहीं होते, हमें जो गिवन होता है वो आर गिवन होता है, मतलब ए पॉइंट डाइपोल के सेंटर से कितना दूर पड़ा है ये तो हमें पता होता है, आर पता होता है, लेकिन आर वन और are to हमें गिवन नहीं होते। तो हमें क्या करना है, आर वन और are to को आर की फॉर्म में आपको निकालना होगा। ये छोटी सी कैलकुलेशन आपको अभी और करनी है, चलो अभी करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं इस आर वाली लाइन को आगे प्रोड्यूस कर दूं ऐसे, और डी पॉइंट से इस ए सी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूं, ड्रॉ परपेंडिकुलर, ये देखिए मैंने डी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, D E, draw D E perpendicular A C, D E मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया ए सी पर, ए सी पर। तो ऐसा करने के बाद आप ये देखिए आपके पास जो आर वन है, आर वन, आर वन कौन सा है, वो है ए डी, और वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल आपके पास आ जाएगा ए ई के, that is approximately equal to A E. आप देख सकते हो आर वन है ए डी और वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल है अब ए ई के, क्योंकि आप देख सकते हो ये दोनों टर्म्स अप्रोक्सीमेटली इक्वल है। आर वन को मैं लिख सकता हूं अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू ए ई। अब ए ई किसके इक्वल है, ए ई को मैं लिख सकता हूं ए सी माइनस सी ई, ये आप लिख ही सकते हो। ए ई को मैंने लिख दिया ए सी माइनस सी ई, ये देखिए ए ई, इसको लिख सकते हैं पूरा ए सी माइनस सी ई, और ए सी तो था आर और सी ई, ये सी ई देखते हैं कितना है, चलो आर माइनस सी ई। आप क्या कीजिए, इस सी ई को सी डी से मल्टीप्लाई और सी डी से डिवाइड कर लीजिए, multiply and divide by C D, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन अपने पास C E upon C D, C E upon C D, इसे कोस थीटा लिख सकते हैं इस राइट एंगल ट्रायंगल में, सी ई डी, इसमें C E upon C D base over hypotenuse, इसको हम लिख सकते हैं कोस थीटा। तो इतनी टर्म आपके पास हो जाएगी कोस थीटा, और सी डी खुद एल के इक्वल है, क्योंकि पूरे डाइपोल की लेंथ हमने टू एल मानी थी। आप देख सकते हो शुरू में, आप देख सकते हो बैक करके कि हमने डाइपोल की लेंथ लिखी थी टू एल और ये सी को लिखा था सेंटर। तो अगर सी सेंटर है, पूरे लेंथ डाइपोल की टू एल है, तो एल तो हो गया बी सी और एल ही हो गया आपके पास सी डी। तो सी डी को मैंने लिख दिया एल, और सी ई अपॉन सी डी इसको मैंने लिख दिया कोस थीटा। तो मेरे पास आर वन इक्वल आ गया C R minus L cos theta. मैंने इसे इक्वेशन नंबर टू कह दिया। सिमिलरली मैं अब निकालना चाहता हूं are to की वैल्यू इसी तरीके से। अब are to की वैल्यू निकालने के लिए ये मेरे पास आर वन की वैल्यू आ गई R minus L cos theta. R two की वैल्यू निकालने के लिए मैंने क्या किया, मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये बी जी, एक मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ए सी को आगे प्रोड्यूस करके, ठीक इसी तरीके से draw B G perpendicular A C, A C को आगे प्रोड्यूस करके मैंने एक बी जी परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया इसी तरीके से ही। अभी देखिए ये एंगल थीटा था तो वर्टिकली अपोजिट एंगल ये भी थीटा होगा, और are to जो है, जो अपने पास ए बी था, are to जो अपने पास ए बी है, ये दोनों इक्वल है, R two is equal to A B, उसको मैं अप्रोक्सीमेटली इक्वल लिख सकता हूं। बताइए किसके, are to को अप्रोक्सीमेटली इक्वल लिख सकते हैं किसके, ये लिख सकते हैं हम ए जी के। देखिए are to ये रहा ए बी, ये अप्रोक्सीमेटली इक्वल है अपने पास ए जी, तो are to को हम अप्रोक्सीमेटली इक्वल लिख सकते हैं ए जी के। अब ए जी को दो पार्ट में रिजोल्व कर लेते हैं, ए से लेकर सी तक प्लस सी से लेकर जी तक, मतलब ये आ जाएगा ए सी प्लस सी जी। देखिए are to था approximately equal to A G, और ए जी के मैंने दो पार्ट कर दिए, A C plus C G, A C plus C G. अब ए सी तो मेरे पास डिस्टेंस पहले से ही पता है, सेंटर से डिस्टेंस जिसे मैंने आर अज्यूम किया हुआ है, आर प्लस सी जी नहीं पता, तो सी जी निकालने के लिए क्या कीजिए, सी जी को सी को बी सी से डिवाइड और बी सी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बी सी से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये सी जी अपॉन बी सी, देखिए आपको समझ आ रहा होगा, C G upon B C means base over hypotenuse. इस ट्राइंगल में देखिए सी जी बेस हो गया, बी सी हाइपोटेनियस हो गया, बेस अपॉन हाइपोटेनियस ये कोस थीटा बन जाएगा। एंड बी सी वैसे अपने पास एल के इक्वल है, डाइपोल की हाफ लेंथ, तो इसको मैं एल लिख लूंगा इस टर्म को, और ये कोस थीटा, तो ये अपने पास बन गया R plus L into cos theta. तो देखिए स्टूडेंट्स I to भी मैंने कैलकुलेट कर दिया, आप इसे रिवाइंड करके देख सकते हो कि हमने कैसे ये आर वन और are to को अप्रोक्सीमेटली, हमने आर वन को लिखा है R minus L cos theta और are to को R plus L cos theta. आप एक दो बार देखोगे तो आपको ये डेरिवेशन ईजी लगने लगेगी। अब हम ये दोनों values R one and R two की दोनों वैल्यूज ले जाकर पुट कर लेते हैं इक्वेशन नंबर वन में। तो अपने पास ए पोटें-, ए पॉइंट पे Potential कितना हो गया, that is equal to one over R minus L cos theta minus one over R plus L cos theta.
R plus L cos theta. इसे सिंप्लीफाई करेंगे, आप इसे सिंप्लीफाई करने के लिए एलसीएम लीजिए, इसका, इसका एलसीएम में दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो ये R minus L cos theta, this is R plus L cos theta. When you multiply this two, this becomes R square minus L square cos square theta. वो होता है ना जैसे A minus B into A plus B, तो A square minus B square, उसी तरीके से ये बन गया। अब ये न्यूमरेटर में आ जाएगा इधर R plus L cos theta minus, ये इधर न्यूमरेटर में चला जाएगा R minus L cos theta. जब आप इसे सिंप्लीफाई करोगे, ब्रैकेट ओपन करोगे, तो आर से तो आर कैंसिल हो जाएगा और ये एल कोस थीटा ट्वाइस बन जाएंगे। एल कोस थीटा आपके पास ट्वाइस, आर प्लस आर से आर कैंसिल और ये बन जाएगा टू एल कोस थीटा। तो अब मैं इसे क्लीन कर रहा हूँ, ये आपको समझ आ गया होगा यहाँ तक। तो आपके पास Potential बन जाएगा, potential at point A is equal to Q divided by four pi epsilon naught and this is two L cos theta over R square minus L square cos square theta. तो ये यहां तक सिंप्लीफाई हो गया। अब देखिए Q इंटू टू एल, ये जो टर्म है Q into two L, इसको हम डाइपोल मोमेंट लिख सकते हैं। आपने पहले पढ़ा था किसी डाइपोल की Electric diapole मोमेंट होती है Charge मल्टीप्लाइड बाई गैप। तो Charge है Q, गैप है टू एल, इसको अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो डाइपोल मोमेंट आ जाएगी जिसको हम P से डिनोट कर सकते हैं। तो ये आपके पास आ जाएगा P cos theta over four pi epsilon naught R square minus L square cos square theta. तो डियर स्टूडेंट्स, ये आपके पास रिजल्ट है। किसी भी डाइपोल की वजह से Electric Potential आपको निकालना है किसी भी पॉइंट पर, तो आप इसमें पुट करके Electric Potential फाइंड कर सकते हैं। तो ये रिजल्ट आपके पास है। लेकिन जनरली हमें, जनरली हमें ये थीटा भी नहीं दिया होता, हमें ये भी नहीं पता होता ये थीटा कितना है, क्योंकि प्रैक्टिकली लाइफ के अंदर डाइपोल बहुत ही छोटे होते हैं। प्रैक्टिकली कोई भी डाइपोल आप देखोगे तो दैट इज वेरी स्मॉल, क्योंकि प्रैक्टिकल डाइपोल क्या होते हैं, मॉलिक्यूल से तो होते हैं, H C L molecule, carbon monoxide का मॉलिक्यूल, N A C L molecule, तो ये मॉलिक्यूल्स वेरी वेरी स्मॉल होते हैं। तो स्मॉल होने की वजह से ये जो एल है, हम एल को नेग्लेक्ट ही कर देते हैं एज कंपेयर टू आर के। तो स्मॉल डाइपोल के लिए अगर आप इस रिजल्ट को निकालेंगे, जिसे हम स्पेशल केस कहते हैं, तो अगर आप Potential निकालना चाहते हो बिकॉज ऑफ स्मॉल डाइपोल, तो ये एक स्पेशल केस हो जाएगा आपके पास। Special case, if dipole is small, dipole is small, तो स्मॉल डाइपोल होने पर L square cos square theta is much smaller than R square, इसको तो आप इस टर्म को नेग्लेक्ट कर सकते हो। तो अगर ये टर्म नेग्लेक्ट कर दी जाए तो स्मॉल डाइपोल की वजह से ए पॉइंट पर Potential बन जाएगा P cos theta divided by four pi epsilon naught R square. क्योंकि देखिए ये टर्म तो नेग्लेक्ट ही होगी, बहुत छोटी होने की वजह से इसे नेग्लेक्ट कर दिया, तो ये टर्म ही रह गई, तो अपने पास बच गया P cos theta divided by four pi epsilon naught into R square. तो ये आपके पास स्मॉल डाइपोल की वजह से हो जाएगा। अब अब फिर से दो स्पेशल केस बनते हैं। अगर आपके पास ए पॉइंट एक्सियल लाइन पे है, मान लीजिए ए पॉइंट है एक्सियल लाइन पे, तो उस केस में आपके पास थीटा की वैल्यू जीरो होगी। आप खुद सोचिए, अगर ये पॉइंट यहाँ नहीं होता यहाँ होता, ये पॉइंट यहाँ नहीं होता यहाँ होता, तो ये जो थीटा है ये थीटा जीरो होता। तो अगर ए पॉइंट एक्सियल लाइन पे लाई कर रहा है तो थीटा की वैल्यू क्या बनेगी, जीरो डिग्री। मतलब ये ऐसा केस, ये डाइपोल है, माइनस क्यू प्लस क्यू, और आपके पास पॉइंट लाई कर रहा है यहाँ पर, तो आपके पास सेंटर से ज्वाइन करने वाली वाली जो लाइन है वो ये रही आर, तो आर इस तरफ है और एक्सिस भी इस तरफ है, तो थीटा इज इक्वल टू बन जाता जीरो डिग्री। तो अगर ऐसा केस है आपके पास तो आप थीटा को जीरो लिख सकते हो, theta is equal to zero degree, और फिर एक्सियल लाइन पे आपके पास कितना Potential आ जाएगा, cos zero, cos zero one होता है, तो आपके पास कोस जीरो डिग्री वन होता है, तो ये बन जाएगा P over four pi epsilon naught R square axial line पे। तो एक्सियल लाइन पे शॉर्ट डाइपोल की वजह से Potential होगा P over four pi epsilon naught R square. और अगर इक्वेटोरियल लाइन पे है पॉइंट, पॉइंट लाई कर रहा है इक्वेटोरियल लाइन पे, जैसे मान लीजिए पॉइंट इस जगह पर है कहीं यहां, तो ये एंगल बढ़ के 90 डिग्री बन जाएगा। ये देखिए, अगर ये पॉइंट यहां होता तो एंगल और बड़ा बनता, अगर ये पॉइंट यहां होता तो एंगल और बड़ा बनता, अगर यहां होता तो एंगल 90 डिग्री बन जाता। तो अगर ये पॉइंट इक्वेटोरियल लाइन पे लाई कर रहा है तो थीटा 90 डिग्री होगा और कोस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो होती है और Potential आपके पास इक्वेटोरियल लाइन पे जीरो आ जाता। आप यहाँ पे देखिए थीटा 90 पुट कीजिए तो कोस 90 कोस 90 जीरो, तो आपके पास Potential की वैल्यू आ जाती जीरो। इसका मतलब किसी भी डाइपोल की इक्वेटोरियल लाइन पे अगर आप Potential देखोगे तो वो ऑलवेज जीरो ही होगा, और अगर एक्सियल लाइन पे देखोगे तो वो होगा P divided by four pi epsilon naught into R square, आपके पास ये Potential की वैल्यू होगी। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने अब तक किया Point Charge की वजह से Electric Potential कितना होता है, ग्रुप ऑफ चार्जेस की वजह से Potential कितना होता है, एंड फिर हमने देखा कि एक डाइपोल की वजह से किसी भी पॉइंट पे Potential कितना होता है। तो आप इसका रिजल्ट देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। आपने किसी शॉर्ट डाइपोल की वजह से Electric field निकाला था, मान लीजिए ये आपके पास एक शॉर्ट डाइपोल है जिसके डाइपोल मोमेंट है P, और आपने फील्ड निकाला था Electric field, मान लीजिए यहां निकाला था electric field at a distance R, तो वो Electric field आपके पास जो आया था वो था P divided by four pi epsilon naught R cube, two P था actually, two P divided by four pi epsilon naught R cube. लेकिन आपने जब Potential निकाला एक्सियल लाइन पे तो वो आया था P divided by four pi epsilon naught R square. तो ये टर्म है Electric field इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर क्यूब के, लेकिन Potential इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर स्क्वायर के। जब आप शॉर्ट डाइपोल की वजह से निकालने लगते हो तो Electric field तो है आर क्यूब के प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, लेकिन Potential आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। ये बात आपको ध्यान ध्यान रखनी।